कोई बड़ा दिल नहीं नहीं तो फाइनल साल कंपन्यू के एजेंट है कौन बड़ा दिल दिखा रहा वही लिया है तो किसानु का संघर्ष का नतीजा है यह और आज भी एहरा फेरी बहुत हो रही है किसानों की फसले बिखती रहेगी विजली अमेंटमेंट बिल है अगर कोई दो पसु रखागा उसको कोमर्सल करनक्सल लेना पड़ागा सीड बिल हाउस में रख्या हुआ है अगर आंदोलन नहीं होता तो सीड बिल लेक आते बीज का कानून आ रहा है अभी दिल में अगर ब करकार को हमने का है कि आप बातचीत का रास्ता खुल लो जब तक बातचीत नहीं होगी तो किसान वहां से जाएगा नहीं आज नो मेंबर कमेटी की मीटिंग है हम उसमें पूर्ण रूप से सहीक्त मोर्चार तह करेगा कि हम तीनों जो कानून है इनको वापसी लेते हैं यहां पर महराष्ट में भी यहां पाए तो अगर MSP पर कानून हो तो MSP से निच्चे पर खरीद नहीं होगी तो ही किसान को लाब होगा यह किसान की एक जीत है अगर एक साल बाद में सरकार ने सुद ली है यह उन सहीदों को जाता है जो साड़े 700 से ज्यादे किसान सहीद ह जाता है उन वस्जान बेंसन को जाता है जिनने इस आंदोन को था बना वो चे दिली गया या नहीं गया अपने वहां पे रहा तो यह उनको यह संगष की जो गाता है उनको है पूम रूप से और यह उन ही की जीत है यह पर अपर लगा लो यहां पर जिससे आपके पाल घर में भी पोर्ट बन रहा है कहां से पाड़ियां उठाएगी कहां पोर्ट बनेगा और अडानी को यांबानी को जाएगा दूसरे तीसरे को जा नहीं सकते हैं यहां कि निकी जमीन ने जाएगी आधिवास जंगल जल जंगल जमीन पर तो अधिकार उनका रहना चाहिए जो वहां के निवासी है सब्सक्राइब करें नहीं होगा जब तक यह पार्लेमेंट में वापसी नहीं होगे जब तक किसान वहीं पर ही है और MSP पर गारंटी कानौन क्योंकि MSP पर गारंटी कानौन बन जाएगा तो पूरे देश के किसानों को लाब होगा वो एक बड़ा सवाल है, हम यहाँ पर महराष्ट में भी यहाँ पर आए, तो अगर MSP पर कानून हो, तो MSP से निच्चे पर खरीद नहीं होगी, तो ही किसान को लाब होगा, यह किसान की एक जीत है, अगर एक साल बाद में सरकार ने सुद ली है, यह उन सहीदों को जाता है, जो साड़े साथ सो से जाद है किसान सहीद हुए, यह उनको जाता है, उन आदिवासियों को जाता है, उन मजदोरों को जाता है, उन किसान महिलाओं को जाता है, जिनने इस आंदोलों को हिस्सा बना, वो चे दिल्ली गया या नहीं गया, अपने वाहाँ तो यह उनको यह सं सब्सक्राइब कोई बड़ा दिल नहीं नहीं तो किसानों का संघर्ष का नतीजा है और आज भी इहरा-फेरी बहुत हो रही है अगर कोई दो पसु रखागा उसको कोमर्सल करक्स लेना पड़ागा सीड बिल हाउस में रख्या हुआ है अगर आंदोलना होता तो सीड बिल लेकाते बीज का कानून आ रहा है अभी देश में अगर बीज का कानून आएगा तो कोन किसान अपने खेत में कौन सा बीज अधिकार होने जा रहा है तो यह संगर्स होर भी लंबा चलेगा जारी रहेगा और सरकार को हमने कहा है कि आप बाचीत का रास्ता खुर लो जब तक बाचीत नहीं होगी तो किसान वहां से जाएगा नहीं आज नो मेंबर कमेटी की मीटिंग है हम उसमें पूर्ण रूप से सहीक तुम और चार्ट तहे करागा